आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डॉक स्ट्रिंग्स के बारे में बताऊंगा और पेप एट के बारे में बताऊंगा। ये दोनों ही टॉपिक्स इंटरव्यू में काफी पूछे जाते हैं कि डॉक स्ट्रिंग क्या होती है, पेप एट क्या होता है, लेकिन ये कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। इसलिए मैं आप लोगों को कंप्यूटर स्क्रीन पर भी लेकर चलूंगा और हम इन दोनों टॉपिक्स को अच्छे से एक्सप्लोर करेंगे। Let's get started. तो गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं डॉक स्ट्रिंग्स के बारे में। अब डॉक स्ट्रिंग्स कोई बहुत स्पेशल चीज़ नहीं है, मैं आप लोगों को बता दूँ। डॉक स्ट्रिंग सिंपली आपको मदद करती है एक फंक्शन को सही से समझने के लिए। अगर मान लो मैंने एक फंक्शन लिखा और आपको अगर वो फंक्शन डिस्क्रिप्शन के साथ मिल जाए तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती। तो यही डॉक स्ट्रिंग्स यहाँ पर करती है। तो Python doc strings are the string literals that appear right after the definition of a function, method, class या मॉड्यूल। ठीक है, ज़रूरी नहीं है ये सिर्फ फंक्शन तक ही सीमित रखें, हम हमें क्लास की डेफिनेशन के अंदर भी डॉक स्ट्रिंग लिख सकते हैं। और कमेंट से ये किस तरह से अलग होती है ये मैं आप लोगों को बताऊँगा। तो ये मान लो हमने एक फंक्शन लिखा जो कि स्क्वायर प्रिंट करता है, ठीक है, और मैं इसको ज़रा रन करता हूँ और आप लोग देखना यहाँ पर क्या होगा कि जैसे ही मैं इसको रन करूँगा तो 25 दिखा रहा है, 5 का स्क्वायर 25। लेकिन आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने एक स्ट्रिंग डाली हुई है, takes in a number and returns a square of n, जो कि एक डॉक स्ट्रिंग है जो कि इस फंक्शन के बारे में मुझे बताती है और बताती है कि इस फंक्शन का इनपुट क्या है, क्या इनपुट एक्सपेक्ट कर रहा है ये और क्या इसका आउटपुट होगा। ठीक है, अब मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, आप लोग देखोगे आपको काफ़ी मज़ा आएगा वो चीज़ देख के। अगर मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख दूँ, square dot underscore underscore doc underscore underscore, कुछ इस तरह से अगर मैं प्रिंट करूँ, तब आप लोग यहाँ पर देखोगे कि ये जो डॉक स्ट्रिंग है ये लिटरली प्रिंट होकर आ गई। इसका ये मतलब है कि कमेंट्स की तरह डॉक स्ट्रिंग्स को इग्नोर नहीं किया जाता, और डॉक स्ट्रिंग्स को लगाने के लिए आपको फंक्शन की जो बॉडी है उसके जस्ट ऊपर एक स्ट्रिंग डालनी है कुछ इस तरह से। तो ये एक स्पेशल तरह की स्ट्रिंग है, ये कमेंट नहीं है। आप लोग ये मत समझना कि ये कमेंट है और इग्नोर कर दिया जाएगा। ये डॉक स्ट्रिंग है और इसको Python एक स्पेशल ट्रीटमेंट देता है, जैसे कि आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया। Underscore underscore doc underscore underscore variable के अंदर, इनफैक्ट एट्रीब्यूट के अंदर स्टोर करता है। तो इस फंक्शन का अगर मैं डॉक स्ट्रिंग देखना चाहता हूँ तो मैं इस तरह से देख सकता हूँ और इसको पार्स कर सकता हूँ, पता लगा सकता हूँ कि किस तरह का ये इनपुट लेगा। अगर मान लो मैंने एक स्पेसिफिक पैटर्न सेट कर दिया अपनी डॉक स्ट्रिंग का और मैंने अपने सारे फेलो प्रोग्रामर्स को बोल दिया कि आप जो भी डॉक स्ट्रिंग डालोगे उसमें सबसे पहले आप पहली लाइन में ये लिख देना कि एक्सपेक्टेड इनपुट का टाइप क्या है, और उसके बाद लिख देना कि आप उस इनपुट को जो है कितनी बार ले सकते हो, टोटल नंबर ऑफ इनपुट कितने हैं, और उसके बाद हम square dot underscore underscore doc को पार्स कर पाएंगे। ठीक है, तो इस तरह के काम किए जा सकते हैं डॉक स्ट्रिंग से। लेकिन कमेंट जो है कुछ भी लिखा जा सकता है और कमेंट्स चेंज करने से प्रोग्राम चेंज नहीं होगा, डॉक स्ट्रिंग चेंज करने से प्रोग्राम चेंज हो सकता है। समझ रहे हो, प्रोग्राम के आउटपुट चेंज हो सकते हैं, कमेंट चेंज करके प्रोग्राम के आउटपुट चेंज नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को जो है अच्छे से जो है अपने दिमाग में रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये डॉक स्ट्रिंग है, ठीक है, और इसका आउटपुट डेफिनेटली 25 है, और अगर आप डॉक स्ट्रिंग को प्रिंट करोगे तो आपको ये देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखो कमेंट्स वर्सेस डॉक स्ट्रिंग मैंने लिखा है, comments are descriptions that help programmers better understand the intent and functionality of the program, और Python इंटरप्रेटर इनको कंप्लीटली इग्नोर करता है। ऑन दी अदर हैंड जो डॉक स्ट्रिंग्स है वो स्ट्रिंग्स है use right above the function definition, function definition के जस्ट ऊपर, ठीक है, और आपके कोड को डॉक्यूमेंट करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, ठीक है, और आप डॉक एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके इस तरह से इनको एक्सेस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जैसे कि मैंने आपको दिखाया, आप डॉक स्ट्रिंग को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये होती है हमारी डॉक स्ट्रिंग्स, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, बट अगेन इंटरव्यू में क्वेश्चन आ जाता है, कोई आपसे पूछे क्या है, आप कमेंट ना बोले, बोले डॉक स्ट्रिंग है। क्लास अगर मान लो हम जो कि आगे देखने वाले हैं आने वाले वीडियोस में, क्लास के अंदर आपको दिखती है इस तरह की कोई चीज़, आप इसको डॉक स्ट्रिंग कहोगे। अगर आपने इसको कमेंट किया आप पकड़ जाओगे कि यार आपको डॉक स्ट्रिंग के बारे में नहीं मालूम है, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। अच्छा, अगर मैं यही चीज़ यहाँ लिख दूँ, मैं, मैं यहाँ पर मान लो प्रिंट एक्स लिख दूँ, प्रिंट एन, ठीक है, मान लो मैं ये करता हूँ, तो क्या ये प्रिंट होगी डॉक स्ट्रिंग? नहीं, क्योंकि ये अब डॉक स्ट्रिंग नहीं है, डॉक स्ट्रिंग अब नन हो गई है, क्योंकि डॉक स्ट्रिंग जस्ट इस वाली लाइन के बाद जो लिखा है वो होगी, ठीक है, और इस केस में वो नन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो डॉक स्ट्रिंग है उसको right below the function name या फिर right above the function body डालना है, ठीक है, इस जगह पर आपको डालना होगा इसको एक वैलिड डॉक स्ट्रिंग बनाने के लिए, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई आप लोगों को। अब पेप के बारे में बताता हूँ। अब पेप क्या है, पेप के बारे में पूछ लिया जाता है कई इंटरव्यूज़ में। पेप एक गाइडलाइन और बेस्ट प्रैक्टिस प्रोवाइड करता है Python कोड की। 2001 में गुइडो वॉन रॉसम, बैरी वार्सो और निक कोगलैन ने ये लिखा था, और फोकस इसका क्या था कि आपके Python प्रोग्राम को कंसिस्टेंट बनाया जाए, रीडेबल बनाया जाए, मेंटेनेबल बनाया जाए, ठीक है। फुल फॉर्म क्या होती है इसकी? Python एनहांसमेंट प्रपोजल। तो हमारे पास बहुत सारे पेप जो कि एक डॉक्यूमेंट है वो हो सकते हैं जो कि बताएंगे कि किस तरह से अच्छा मेंटेनेबल और बढ़िया Python कोड लिखा जाए, ठीक है। अब जेन ऑफ Python के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। अगर आप Python में इम्पोर्ट दिस लिखते हो, ठीक है, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, मैं, मैं आपको ये चीज़ ना यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ शेल में, मैं आपको शेल में दिखाता हूँ, या फिर हम ये एक चीज़ यहाँ भी कर सकते हैं अपने टर्मिनल में, ठीक है। अगर आपके पास Python इंस्टॉल्ड है तो, तो मैं मैक में हूँ तो मैं Python 3 लिख रहा हूँ यहाँ पर। अगर आप विंडोज़ में हो तो आप Python लिखना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि Python REPL, R E P L, read evaluate print loop यहाँ पर मेरा स्टार्ट हो गया है। अब इसको रेपलेट की रेपल से कंफ्यूज मत होना, ठीक है। रेपल मैंने आपको बताया था क्या होता है, read evaluate print loop. Python 3.11 मैं यूज़ कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पर इम्पोर्ट दिस लिखता हूँ एंटर मारता हूँ तो देखो कुछ प्रिंट हुआ। क्या प्रिंट हुआ पता है आपको? ये है the Zen of Python by Tim Peters. ये एक पोएम है, ठीक है। जेन ऑफ Python क्या है? तो इन्होंने यहाँ पर क्या किया है कि पोएम लिखी है एक, beautiful is better than ugly, explicit is better than implicit, simple is better than complex, complex is better than complicated, flat is better than nested, sparse is better than dense और रीडेबिलिटी काउंट्स, ठीक है। ये बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं जो कि आप लोग अगर एक बार इसको पढ़ोगे ना, आप एक, अगर आप एक बिगिनर हो तो शायद आपको इसका इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस समझ में ना आए, लेकिन अगर आप लोग एक इंटरमीडिएट लेवल पे पहुंच जाते हो, एक दो प्रोजेक्ट्स आपने कर लिए हैं, क्योंकि अगर आपने अपने बड़े एक दो प्रोजेक्ट्स नहीं करे ना Python में, तो आपको गलती पता नहीं होगी। जब आप एक पूरा प्रोजेक्ट एंड टू एंड बना लेते हो ना, फिर आपको समझ में आता है यार, यार मैंने ये क्यों कर दिया, ये करता, ठीक है। तो उस तरह के ख्याल जब आएंगे ना, जब तक आपके दिमाग में नहीं आएंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा इन सब चीज़ों का क्या मतलब है। फिर आप जब वापस आओगे ना इस पर, अपने एक दो प्रोजेक्ट्स करने के बाद इंपोर्ट दिस लिखना और एक बार इसको पढ़ना कि यार क्या लिखा है, और आप अपने कोड से रिलेट कर पाओगे। और ये बात मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ, कूल दिखने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये बात मैं आपको पहले ही बता दूँ, ठीक है, कूल दिखने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं दिल से ये चीज़ मैंने फील करी है कि एक बार आपने अपना एक से दो प्रोजेक्ट्स बनाए Python में और उसके बाद जब आप वापस आते हो ना इस चीज़ पर, आप देखते हो beautiful is better than ugly, आपको कहीं ना कहीं अपने कोड में दिखता है explicit is better than implicit, हाँ यार मैंने ये किया था, ये करना चाहिए था, हाँ यार ये, ये बात सही है, simple is better than complex, complex is better than complicated, ठीक है। फील कर पाओगे आप, अपने प्रोजेक्ट से रिलेट कर पाओगे, अपने प्रोजेक्ट की चीज़ें आपके दिमाग में घूमेंगी जब आप इसको पढ़ोगे बाद में। तो अगर आप बिगिनर हो तो शायद आपको इतने अच्छे से ये चीज़ नहीं आए समझ में, ठीक है। बट एनीवेज, ये जो है एक ईस्टर एग है Python में, इंपोर्ट दिस लिखने से ये प्रिंट होता है, जो कि थोड़ा सा कहीं ना कहीं, अ, चौंका देता है लोगों को, अरे इंपोर्ट दिस लिख के पोएम आ गई, ये क्या है मतलब, ठीक है। लेकिन ये ईस्टर एग है Python में जो कि, अ, इंटेंशनली डाला गया है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसका कोई यूज़ है, इंपोर्ट दिस लिख के पोएम आ जाती है, इसका कोई यूज़ नहीं है, बस ये एक ईस्टर एग डाला गया Python में। तो आपसे अगर कोई पूछे कि इंपोर्ट दिस करने से क्या होगा, तो आप कहना जेन ऑफ Python जो है वो प्रिंट होता है, और उसका एक बहुत बड़ा मतलब है, काफ़ी अच्छा मतलब है। और अगर आप लोग एक इंटरमीडिएट प्रोग्रामर हो तो इसको पढ़ना एक बार, और आपको कहीं ना कहीं अपने कोड से जो है सिमिलैरिटीज़ देखने को मिलेंगी। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी अभी तक तो ज़रूर करें, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.